हेलो गाइस, वाट्स आप, इस देजोती है और वेलकम बैक टू टेकी डिडी आज कल आपको हर एक स्मार्टफोन में नैनो या माइक्रो सिम देखने को मिलता है और पिक्सल 3 और आईपोन 10S के अंदर आपको e-SIM का भी सपोर्ट देखने को मिलता है लेकिन भाई अभी एक ने टेकनलोजी आ ही है जो है i-SIM तो आज मैं i-SIM के बारे में बात करूँगा तो i-SIM का मतलब है Integrated SIM और यह आपके फोन का जो प्रोसेसर है उसी के अंदर इसे बिल्ड किया जाएगा क्योंकि भाई modern जिटने सरे स्मार्टफोन से उसमें स्पेस बहुत एक important factor है और आजकल तो all the mobile manufacturers are continuously looking for smaller, slimmer and lighter devices और इसी लिए मतलब जो components इतना ज़ादा important नहीं है उनको निकाला है जैसे कि हमारा headphone jack हो गिया और इसी list में हमारे SIM cuts भी आ जाते है क्योंकि जो आपका SIM cut का जो tray है और आपका जो ejector spring है वो भी कभी-कभी space ले लेते है और इसी लिए मतलब पहले हम full-size SIM cut use करते थे फिर mini SIM आगे, फिर micro SIM आगे, फिर nano और अभी जो latest है वो है eSIM यानि कि embedded SIM जो हमको pixel 3 और iPhone XS के अंदर देखने के लिए मिल जाते है लेकिन भाई eSIM भी एक हलका सा space ले लेते है मदरबुर्ट के उपर क्योंकि यह basically एक hardware की chip है जिसके अंदर SIM cut को जो data है उसे store किया जाता है तो फिर हमने सोचा कि क्यों ना इसे processor के अंदर ही build किया जाए क्योंकि भाई SIM cut का मतलब क्या एक छोटा सा chip जो हमारे identification और कुछ data store करती है तो इसे तो मतलब हम easily अपने processor के अंदर ही integrate कर सकते है तो in general this is the concept of IC तो भाई overall देखा जाए तो जो हमारा SOC है उसे के अंदर ही हमको processor, GPU, modem और जो हमारा ISPs होते है वो सब देखने के लिए मिलते हैं तो जो iSIM है वो भी EC के अंदर ही integrate कर दिया जाएगा और इसका size भी बहुत छोटा होने वाला है और यह बिल्कुल eSIM वाले की तरह ही काम करेगा और basically iSIM को internet of things devices के लिए बनाया गया है क्योंकि future में जितने सारे gadgets होंगे वो सारी की सारी IoT devices के concept के ऊपर ही based करके बनाया जाएगा and 5G technology will also play major role in this field and arm मतलब जो company chips की design बनाती है वो भी design आगे दे चुके है काफी सारा manufacturers को तो भाई अब देखते है कि आगे हमको कब मिलता है ऐसा कोई device और security purpose की लिए भी iSIM बहुत काब में आएगा हमको क्योंकि यहाँ पर कोई आपके SIM card को misuse नहीं कर पाएगा क्योंकि SIM card device का अंदर ही है और आगर आपके phone चोरी भी हो गया तो मतलब जिसने लेगा आपके phone को ओ भी SIM card को change नहीं कर पाएगा और इसलिए device को track करना और भी easy हो जाएगा तो आप देखते हैं इस technology को हमें सबसे पहने कौन सा device में देखने के लिए मिलता है और future में आपको जितने सारे gadgets 5G और IoT से related देखने के लिए मिलेगी वो सारी चीज़े iSIM के ओपर ही चलेगे So guys that's all for today Please hit the like button and do subscribe my channel And I will see you again in my next video Stay happy and be positive